ये बड़ी खबर आपको बता दें, फरीदाबाद दौरे पर है मुख्यमंत्री manohar lal. फरीदाबाद में कूड़ा प्रबंधन सेमिनार की अध्यक्षता कर रहे हैं मुख्यमंत्री और सेमिनार में मुख्यमंत्री manohar lal का संबोधन। हम अपने भविष्य को लेकर के चिंतित हैं, सीएम ने यह कहा। गंदगी के ढेर से अनेकों बीमारियां पनप रही हैं और हमें अपने वातावरण को स्वच्छ बनाना होगा, हमें धरातल की कठिनाइयों को भी समझना होगा। केंद्रीय राज्य मंत्री कृष्णपाल गुर्जर भी साथ में मौजूद रहे, कैबिनेट मंत्री मूलचंद शर्मा और कमल गुप्ता भी इस सेमिनार में शामिल हुए। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। फरीदाबाद के दौरे पर मुख्यमंत्री manohar lal कूड़ा प्रबंधन सेमिनार की अध्यक्षता की है मुख्यमंत्री manohar lal ने और इसमें कई बड़े चेहरे भी शामिल हुए हैं। केंद्रीय राज्य मंत्री कृष्णपाल गुर्जर, कैबिनेट मंत्री मूलचंद शर्मा, कैबिनेट मंत्री कमल गुप्ता भी इस सेमिनार में शामिल हुए और इस दौरान मुख्यमंत्री ने कई महत्वपूर्ण बातें कही हैं। उन्होंने सबसे महत्वपूर्ण बात तो यही कही है कि हम अपने भविष्य को लेकर के चिंतित हैं, यानी कि जिस तरह से प्रदूषण की जो स्थिति है वो बढ़ रही है और कूड़ा प्रबंधन जो सही तरीके से नहीं हो पाता है उसकी वजह से बीमारियां पनपने की भी संभावनाएं जो हैं वो बनी रहती हैं। गंदगी के ढेर से अनेकों बीमारियां पनप रही हैं, मुख्यमंत्री ने यह कहा। उन्होंने कहा कि हमें अपने वातावरण को स्वच्छ बनाना होगा, हमें धरातल की कठिनाइयों को भी समझना होगा। जो ज़मीनी कठिनाइयां हैं ज़मीनी स्तर की, उनको समझना होगा और उनके समाधान के बारे में भी विचार विमर्श करना होगा और उन पर एक्शन भी लेना होगा। फरीदाबाद में कूड़ा प्रबंधन सेमिनार की अध्यक्षता कर रहे थे मुख्यमंत्री manohar lal. फरीदाबाद दौरे पर हैं आज मुख्यमंत्री और एक महत्वपूर्ण सेमिनार कूड़ा प्रबंधन सेमिनार की अध्यक्षता कर रहे हैं। सेमिनार में मुख्यमंत्री manohar lal का संबोधन हुआ है तो उन्होंने इस मामले में ये कहा कि हमें अपने भविष्य की चिंता है, गंदगी के ढेर से अनेकों बीमारियां पनप रही हैं, हमें अपने वातावरण को स्वच्छ बनाना होगा, धरातल की कठिनाइयों को समझना होगा। इसके अलावा आपको बता दें, राजेंद्र दहिया हमारे संवाददाता हमारे साथ जुड़ गए अधिक जानकारी के साथ। राजेंद्र, क्या कुछ पूरी जानकारी है ये जो सेमिनार चल रहा है, मुख्य उद्देश्य है इस सेमिनार का?
देखिए, लिक्विड जो वेस्ट है और सॉलिड जो वेस्ट है उसको किस तरीके से डिस्ट्रॉय किया जाए, इसको लेकर ये सेमिनार का यहाँ पर आयोजन किया गया है। और अभी भी जो मुख्यमंत्री manohar lal हैं उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि जमीनी स्तर पर काम करने की इसमें जरूरत है ताकि इसको पूरी तरह से अमल में लाया जा सके। जी
जी, इस सेमिनार को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री manohar lal ने क्या कुछ बड़ी बातें कही?
लेकिन साफ तौर पर कहें तो जो यहाँ पर जो पॉल्यूशन को लेकर भी उन्होंने एक बयान दिया, कहा है कि जितने भी जो भारी वाहन हैं उन सभी को जो केजीपी मार्ग है वहां से निकाला जाएगा और सीधे तौर पर दिल्ली में किसी को एंट्री नहीं दी जाएगी।
जी,
और आज से एंट्री जो है बंद कर दी गई है। तमाम जो डीजल के बड़े वाहन हैं उन सभी को बंद किया जा रहा है। प्रदूषण के मद्देनजर अन्य और तमाम जो नियम है उनको भी लागू करने की बात उनकी तरफ से कही गई।
जी राजेंद्र, अगर बात करें इस सेमिनार कि इस सेमिनार के आयोजन के बाद यहाँ पर क्या कुछ इसका असर देखने को मिलेगा, क्योंकि फरीदाबाद में कूड़ा प्रबंधन की भी एक समस्या है, क्या उस समस्या से अब निजात मिलती हुई दिखाई देगी?
देखिए, बिल्कुल यहाँ पर जो बात की गई है और साफ तौर पर कहें तो हरियाणा को इस मामले में नंबर 1 बताया है, लेकिन अभी भी कहीं ना कहीं इस पर काम करने की जरूरत बताई गई है। तो तमाम जो अधिकारी हैं उनको भी दिशा निर्देश इसको लेकर दिए गए हैं। आगे से जो किस तरीके से जो लिक्विड और सॉलिड वेस्ट है उसको किस तरीके से उसका निस्तारण किया जाए ताकि किसी को कोई परेशानी ना हो। जी।
जी राजेंद्र, तमाम जानकारी देने के लिए बहुत शुक्रिया आपका।